नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. jyotish में व्यक्ति की हर समस्या का समाधान है और jyotish के अनुसार अलग-अलग धातुओं का अलग-अलग महत्व है। इसलिए कई लोग ऐसे हैं जो चांदी सी बनी हुई रिंग बहुत सारे पहनते हैं तमाम ग्रहों को कंट्रोल करने के लिए। क्या आपको पता है चांदी के फायदे कितने हैं? देखिए, सबसे पहली, अगर आपकी हथेली में तिल है किसी पर्व पर, इसका मतलब है वो पर्व दूषित है। तो सबसे पहले तो चांदी का छल्ला उस उंगली में पहन लें जिस पर्व पर तिल है, इससे दोष कट जाता है। चलिए अब हम जानते हैं चांदी की अंगूठी के फायदे। सबसे पहले तो चांदी की अंगूठी को अपनी माँ के हाथ से ही धारण करें, इसके बेनिफिट आपको ज़्यादा मिलेंगे, मन की समस्याओं से बाहर निकलेंगे। अब चांदी की अंगूठी का संबंध शुक्र और चंद्रमा से है। शुक्र सुख बढ़ाता है, संपन्नता देता है और चंद्रमा मन को बेहतर करता है। जिन घर में चांदी होती है, वैसे तो चांदी अमूमन हर घर में होता है, लेकिन चांदी एक ऐसी धातु है जो घर में सुख और समृद्धि का वास करता है। अगर आप अपने पर्स में चांदी का एक छोटी सी गोली रखते हैं, ठोस गोली, तो आपका पर्स कभी भी धन से खाली नहीं रहेगा। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा कमजोर हो, अशुभ हो या फिर अशुभ ग्रहों के साथ बैठा हो, तो अपने दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में चांदी का एक गोल रिंग पहन लें। कोई इसमें स्टोन नहीं डलवाना, सिर्फ गोल रिंग छल्ला पहन लीजिए। अगर कुंडली में शुक्र कमजोर हो तो दाहिने हाथ के जो सबसे छोटी उंगली है या फिर अंगूठे में शुक्र कमजोर हो तो अंगूठा में आप चांदी का छल्ला पहन लें, शुक्रवार के दिन आपको लाभ मिलेगा। वैसे सोमवार को भी पहन सकते हैं, क्योंकि अगर शुक्र कमजोर हो जाए तो परिवार में झगड़े लड़ाई होते हैं, पति पत्नी में बनते नहीं हैं, तमाम चीज़ें होते हुए सुख नहीं भोग पाएंगे। अगर गुस्सा ज़्यादा हो, मन की समस्या परेशान करे, तब माथा को ठंडा रखने के लिए भी चांदी पहनना चाहिए। आप चाहें तो गले में चैन भी पहन सकते हैं। इसके अलावे आप लड़का हैं तो आप एक चांदी का कड़ा पहन सकते हैं। आपकी कुंडली में चंद्रमा अशुभ स्थान पर बैठा हो तो किसी भी व्यक्ति से चांदी का कोई भी वस्तु आप उपहार में मत लीजिएगा, और अपनी माँ से अगर आप चांदी लेकर धारण करें तो इसका फल आपको दस गुना मिलता है। ऐसे व्यक्ति शीघ्र ही धनवान हो जाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि धारण कब करेंगे? देखिए, किसी भी शुक्रवार शुक्ल पक्ष यानी उजाला वाला पक्ष जो होता है, सोमवार या शुक्रवार के दिन चांदी की अंगूठी धारण करें। लाएंगे कब? रविवार या गुरुवार यानी थर्सडे, इस दिन आप खरीद कर ला सकते हैं। एक कटोरी ले लें, कटोरी में थोड़ा सा कच्चा दूध रखें, उसमें अंगूठी डाल दें, रात भर रहने दें। अगले दिन इससे निकालें, साफ पानी से धोएं, भगवान के चरणों में अर्पित करें, फिर आप पहन लें, लाभ ही लाभ होगा। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।